महेश अपनी पत्नी गंगा और बेटे राजू के साथ एक गांव में रहता था। वहां उनका एक खेत भी था जहां पर वो लोग तोरी की फसल उगाकर ताज़ा तोरियों को बाजार में बेचा करते थे।
पिताजी, पिताजी, मेरे पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है। क्या कहा? आज तुझे फिर से पेट में दर्द हो गया? सच सच बता, तुझे पेट में दर्द हो भी रहा है या स्कूल ना जाने के लिए बहाने बना रहा है? नहीं पिताजी, मैं कोई बहाना नहीं बना रहा, सच में मेरे पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है।
आप पास वाले डॉक्टर के पास जाकर इसके लिए दवाइयाँ ले आइए। न जाने मेरे बच्चे को किसकी नजर लग गई है, आए दिन इसकी तबीयत खराब हो जाती है। महेश राजू को लेकर पास वाले डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर उसे पेट दर्द की दवाई दे देते हैं, लेकिन अगले दिन फिर से राजू के पेट में तेज दर्द शुरू हो जाता है।
कल ही तो मैं इसे डॉक्टर के पास से दवाई दिलाकर लाया था और आज फिर से इसके पेट में दर्द हो गया। बार बार इसके पेट में दर्द होने का आखिर कारण क्या है? हम तो कुछ ऐसा मसालेदार खाना भी नहीं खाते जो सब्जी हमारे खेत में उगती है, हम तो उसे ही नमक हल्दी डालकर बना लेते हैं, उससे तो इसके पेट में दर्द नहीं होना चाहिए।
पता नहीं जी, मुझे तो इसकी बहुत चिंता हो रही है। दो महीने हो गए, हर दूसरे दिन इसके पेट में दर्द हो जाता है। पास वाले डॉक्टर भी कुछ नहीं बताते कि इसे दर्द क्यों हो रहा है, बस हर बार ये दवाई देकर भेज देते हैं। इस बार आप इसे बड़े अस्पताल लेकर जाइए, वहीं इसकी दिक्कत का पता चलेगा। इस बार महेश राजू को पास वाले डॉक्टर के पास ले जाने की बजाय उसे बड़े अस्पताल लेकर जाता है, जहां डॉक्टर अच्छी तरह से राजू का चेकअप करते हैं।
देखिए, आपके बेटे के पेट में बहुत ज्यादा इन्फेक्शन है, इसके लिए हमें उसे कई दिन तक एडमिट रखना पड़ेगा। ठीक है डॉक्टर साहब, आप मेरे बेटे को एडमिट कर लीजिए। देखिए, हमारे पास अभी दवाइयाँ अवेलेबल नहीं है, इसीलिए आपको किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में अपने बेटे का इलाज करवाना होगा। जितनी जल्दी हो सके इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करवा दीजिए, वरना इसका इन्फेक्शन बहुत बढ़ जाएगा। मैं आपको डॉक्टर माथुर का कार्ड दे देता हूँ, आप इनके पास चले जाना। आप इन्हें मेरा रेफरेंस देंगे तो ये आपको थोड़ा डिस्काउंट भी दे देंगे। ठीक है डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
महेश राजू को लेकर प्राइवेट हॉस्पिटल में डॉक्टर माथुर के पास जाता है, जहां पर डॉक्टर माथुर तुरंत ही राजू को एडमिट कर लेते हैं।
देखिए मिस्टर महेश, हमने आपके बेटे को एडमिट कर लिया है क्योंकि उसकी कंडीशन सीरियस है और उसे ट्रीटमेंट की सख्त जरूरत है, लेकिन जितनी जल्दी हो सके आप काउंटर पर फी जमा करवा दीजिए। आपके बेटे को कम से कम हमें पंद्रह दिन के लिए एडमिट करना होगा, इसीलिए आप काउंटर पर डेढ़ लाख रुपए जमा करवा दीजिए। ड- डेढ़ लाख? जी, और प्लीज़ जल्दी, अगर आज आपने पैसे जमा नहीं करवाए तो हम आपके बेटे को अस्पताल में एडमिट नहीं कर पाएँगे और इस इन्फेक्शन की दवाइयाँ आपको दूसरे हॉस्पिटल में नहीं मिलेंगी। ठीक है डॉक्टर साहब, मैं कुछ बंदोबस्त करता हूँ। आप मेरे बेटे का इलाज कीजिए। मेरे बेटे से ज़्यादा मेरे लिए और कुछ ज़रूरी नहीं।
डेढ़ लाख रुपए सुनकर महेश चिंता में आ जाता है। वो घर आकर अपनी पत्नी को सारी बात बताता है। मेरे पास तो गिरवी रखने के लिए गहने भी नहीं हैं। मेरे गहने तो पहले ही माँ जी के इलाज में चले गए। अब तो हमारे पास ये टूटी फूटी झोपड़ी और अपना खेत है। आप एक काम कीजिए, जमींदार जी के पास जाकर हमारे खेत को गिरवी रख दीजिए। राजू के ठीक होने के बाद धीरे धीरे काम करके उनके कर्ज को चुका देंगे।
लेकिन गंगा, अगर हमने खेत को गिरवी रख दिया तो हम खेती कहाँ पर करेंगे? और बिना खेती किए तो हम कभी भी जमींदार जी के कर्ज को नहीं चुका पाएँगे। इसीलिए मैं इस घर को ही गिरवी रख देता हूँ। खेत में काम करके पैसे देकर घर छुड़वा लेंगे।
आपका कहना भी ठीक है, आप ये घर के कागज ले जाइए। महेश जमींदार साहब के पास जाकर उनके पास अपना घर गिरवी रख देता है। उन पैसों से वो अपने बेटे का अच्छी तरह इलाज करवाता है। धीरे धीरे करके वो जमींदार का कर्ज भी उतार रहा होता है कि तभी तेज बारिश के कारण उसकी सारी फसल बर्बाद हो जाती है।
अब क्या होगा गंगा? मुझे हर हाल में अगले महीने तक जमींदार साहब का कर्ज चुकाना है। अभी तक तो मैं सिर्फ़ उनका थोड़ा बहुत ही कर्ज चुका पाया हूँ। मैंने सोचा था कि इस फ़सल से मैं उनका सारा कर्जा चुका दूँगा, लेकिन मेरी तो सारी फ़सल ही बर्बाद हो गई। न जाने अब हमारे साथ क्या होगा।
आप चिंता मत कीजिए, एक बार जमींदार साहब से बात करके देखिए, क्या पता वो हमारी मजबूरी को समझ ले। गंगा के कहने पर महेश जमींदार साहब के पास जाकर उनसे बात करता है, लेकिन जमींदार साहब उसकी कोई बात नहीं सुनते।
देखो महेश, मैं नहीं जानता कि बारिश की वजह से तेरी फ़सल खराब हो गई या तेरे साथ क्या हुआ। मुझे अगले महीने तक ब्याज समेत मेरे पूरे पैसे चाहिए। अगर मैं हर किसी पर इस तरह से तरस खाने लगा तो मैं तो भूखा ही मर जाऊँगा। हर कोई यहाँ पर मुझे अपनी मजबूरियाँ गिनवाने लग जाएगा। अगले महीने तक मुझे मेरे पैसे मिल गए तो ठीक है, वरना अगले महीने से तेरा घर मेरा हो जाएगा। तू अपने लिए कोई नया घर ढूंढ लियो।
जमींदार साहब की बात सुनकर महेश अपना उदास चेहरा लेकर घर आता है और जमींदार साहब का कर्ज चुकाने के लिए इधर-उधर मेहनत मजदूरी करके कुछ पैसे जोड़ता है, लेकिन फिर भी वो कर्ज चुकाने के लिए पूरे पैसे नहीं जोड़ पाता। वो उन थोड़े से पैसों को लेकर ही जमींदार साहब के पास जाता है।
क्या करूँ मैं इन दस हज़ार रुपयों का? मुझे मेरे पूरे डेढ़ लाख रुपए चाहिए।
मैं धीरे धीरे आपके सारे पैसे चुका दूँगा, मुझे थोड़ी मोहलत दीजिए। मुझे जितनी मोहलत देनी थी उतनी मोहलत मैंने तुझे दे दी। अपने इन दस हजार रुपयों को तू अपने पास ही रख। आज से तेरा घर मेरा हो गया। अभी के अभी जाकर अपने घर को खाली कर दे, और अगर ज्यादा आनाकानी करेगा तो घर खाली करवाना मुझे अच्छी तरह से आता है।
महेश जमींदार साहब के सामने बहुत मिन्नतें करता है, लेकिन जमींदार साहब अपने आदमियों को भेजकर उसके घर को जबरदस्ती खाली करवा देते हैं। महेश अपनी बीवी बच्चे को लेकर रास्ते पर आ जाता है।
शुक्र है कि जमींदार साहब ने मेरी जेब में ये दस हजार रुपए छोड़ दिए। कम से कम हम इनसे एक छोटा सा घर तो किराए पर ले पाएँगे।
महेश उन पैसों से अपने खेत के पास एक छोटा सा घर किराए पर ले लेता है, लेकिन अगले महीने भी उसके खेत में ठीक से फसल नहीं होती, जिस वजह से वो अगले महीने तक भी पैसे ना जुटा पाने के कारण मकान मालिक भी उन्हें घर से निकाल देता है। आज की रात हम कहाँ बिताएँगे? अब तो हमारे पास सर पर छत भी नहीं है। न जाने हमारे खेत को भी किसकी नजर लग गई है जो वहाँ फसल ही नहीं उग रही। अगर उसमें फसल उग जाती तो हमें ये दिन नहीं देखना पड़ता।
कोई बात नहीं गंगा, हमारे ये बुरे दिन जल्द ही कट जाएँगे। कहते हैं ना, जिसका कोई आसरा नहीं होता है, भगवान उसका सहारा बनते हैं। आज रात हम मंदिर की सीढ़ियों पर सो जाएँगे, क्या पता वहाँ से हमारा अच्छा वक्त भी शुरू हो जाए।
महेश अपने बीवी बच्चे को लेकर पास में बने देवी माँ के मंदिर में ले जाता है, जहाँ पर वो भंडारा खाकर अपना पेट भर लेते हैं और सोने के लिए मंदिर की सीढ़ियों पर लेट जाते हैं। तभी महेश उठकर अंदर मंदिर में देवी माँ की मूर्ति के आगे हाथ जोड़कर उनसे प्रार्थना करने लगता है।
हे देवी माँ, अब तो आप ही हमारी मदद कीजिए। कल तक हमारा परिवार खुशहाल था, लेकिन आज हमारे पास सोने के लिए एक छत भी नहीं है। हम पर अपनी कृपा करो माँ।
ये कहते हुए वो अपनी आँखें बंद करके देवी माँ की मूर्ति के सामने ही बैठ जाता है। तभी एक छोटी सी बच्ची महेश के पास आकर उसके कंधे को सहलाती है, जिससे महेश अपनी आँखें खोलता है।
बेटा, तुम कौन हो और इतनी रात को अकेली मंदिर में क्या कर रही हो? तुम्हारे मम्मी पापा कहाँ हैं?
मेरा नाम दुर्गा है, मैं तो हमेशा यहीं पर रहती हूँ। आप मेरी चिंता मत करो, मैं तो आपको ये देने के लिए आई हूँ।
लेकिन इस पोटली के अंदर क्या है बेटा?
आप खुद ही खोल कर देख लो।
महेश जैसे ही उस पोटली को खोल कर देखता है तो उसके अंदर से सब्जी के बीज निकलते हैं, लेकिन वो जैसे ही उस बच्ची से उन बीजों के बारे में पूछने के लिए उसे ढूंढता है तो उसे वो बच्ची कहीं नहीं मिलती।
अभी तो वो बच्ची यहीं पर थी, अचानक कहाँ चली गई?
महेश के इतना कहते ही माता रानी पर चढ़े फूलों में से एक फूल महेश के पास आकर गिरता है, जिससे वो समझ जाता है कि जो बच्ची अभी उसके पास आकर उसे ये बीज देकर गई वो कोई और नहीं बल्कि स्वयं माँ दुर्गा ही थी। ये जानकर उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो अगले दिन अपनी पत्नी गंगा को रात में बीती सारी बातें बताता है। अगर ये सब्जियों के बीज हमें दुर्गा माँ ने दिए हैं तो हमें आज ही इन्हें अपने खेत में बोना चाहिए, लेकिन उससे पहले हम माँ दुर्गा का धन्यवाद करके आते हैं और उसके बाद ही हम इन बीजों को अपने खेत में बोएंगे। माँ का धन्यवाद करने और उनका आशीर्वाद लेने के लिए मंदिर में माता रानी के दर्शन करते हैं। माता के दर्शन के बाद वो अपने खेत में जाकर उन सभी सब्जियों को बो देते हैं। उन बीजों के बोते ही वहां पर एक सुनहरे रंग के बेल उगने लगती है, जिस पर बहुत सारी सोने की तोरियां उग जाती है। ये भला कैसा चमत्कार है, उन बीजों को खेत में बोते ही हमारे खेत में सोने की तोरियां उग गई। लोग सच ही कहते हैं कि जब ऊपर वाला देता है तो छप्पर फाड़ के देता है। माता रानी ने तो एक ही दिन में हमारी झोली भर दी, हमारी सारी मुश्किलों को दूर कर दिया।
सच कहा तुमने गंगा, मैंने कल रात को दुर्गा माँ के सामने बैठकर अपनी सारी परेशानी बताई तो वो तुरंत ही मेरी मदद करने के लिए एक बच्ची के रूप में मेरे पास चली आई। आपकी लीला अपरंपार है माँ, आपका कोटि कोटि धन्यवाद।
इसलिए कहते हैं महेश जी कि हम जब भी किसी मुसीबत में हो तो हमें सबसे पहले उस मुसीबत में माँ के पास जाना चाहिए, क्योंकि एक माँ अपने बच्चों को कभी भी मुसीबत में नहीं देख सकती और माँ दुर्गा तो जगत जननी है, हम सब की माँ है, तो वो भला हमें मुसीबत में कैसे देख सकती है। माँ दुर्गा के आशीर्वाद से महेश के खेत में सोने की तोरियां उग जाती है, जिन्हें बेचकर उसे अच्छे खासे पैसे मिल जाते हैं। उन पैसों से वो अपने परिवार के लिए एक नया घर खरीदता है। उन पैसों से वो अपने पुराने घर को भी जमींदार से छुड़ा लेता है। महेश के खेत में उस दिन के बाद से हमेशा सोने की तोरियां उगती है, जिस वजह से वो गांव का सबसे अमीर आदमी बन जाता है। साथ ही साथ वो अपने खेत में उगी सोने की तोरियों को बेचकर गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद करता है।
जिससे कभी भी गरीब को वैसे हालातों का सामना न करना पड़े जैसा पैसों की कमी के कारण उसके परिवार को करना पड़ा। साथ ही वो गांव में माँ दुर्गा का एक भव्य मंदिर भी बनाता है और माता रानी का बहुत बहुत धन्यवाद करता है। एक लोहियापुर गांव में दो भाई रहा करते थे, उमेश और दुपेश। दोनों भाई नारियल बेचने का काम किया करते थे। ऐसे ही एक दिन अचानक उमेश की एक एक्सीडेंट में मृत्यु हो जाती है। उमेश के जाने के बाद उसके घर की आर्थिक स्थिति बद से बदतर हो जाती है। उसकी पत्नी सोमना दिन रात इसी चिंता में रहती है। अपनी माँ को ऐसे दुखी देखकर उमेश का बेटा बबलू अपनी माँ से कहता है,
माँ तो चिंता क्यों करती है, मैं हूं ना। और पिताजी भले ही इस दुनिया में नहीं है, लेकिन वो फिर भी हमारे साथ हैं। और आप देखना, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। पिताजी का काम अब मैं आगे लेकर जाऊंगा।
मेरा बेटा आज कितना बड़ा हो गया है। सही कहा है किसी ने, बुरी स्थिति और जिम्मेदारी कभी भी इंसान की उम्र नहीं देखती।
माँ, भले ही मेरी उम्र अभी पंद्रह साल की ही है, लेकिन फिर भी मैं सब कुछ कर सकता हूँ। पापा के साथ रहकर इतना तो समझ ही गया हूँ कि कैसे पूरे परिवार की जिम्मेदारियों को संभाला जाता है।
लेकिन बेटा, अभी तेरी पढ़ने लिखने की उम्र है, तू रहने दे, मैं नारियल बेचने का काम कर लूंगी, तू अपने पढ़ाई पर ध्यान दे।
नहीं माँ, मैं नहीं चाहता कि आपको किसी भी परेशानी का सामना करना पड़े, इसीलिए एक बेटा होने के नाते मुझसे जो बन पाएगा मैं वो करूंगा। आप बिल्कुल भी चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा।
ऐसे ही अब इतनी कम उम्र का बबलू अपने पिता के काम को ही आगे बढ़ाता है। बबलू जी जान लगाकर पूरी लगन के साथ मेहनत किया करता और देखते ही देखते बबलू का काम उसके चाचा दुपेश के मुकाबले काफी बड़ा चलने लगा। तो वही दुपेश को ये सारी चीजें बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। ऐसे ही एक बार दुपेश अपनी दुकान पर बैठा-बैठा सोच रहा होता है और कहता है,
क्या किस्मत थी मेरे भाई की, जीते जी भी अच्छा काम कर रहा था और मरने के बाद भी उसके डेढ़ फुट के बेटे ने काम संभाल लिया। और एक वो मेरी औलाद है निठल्ला, जो कि सारा दिन मटर गश्ती करते रहता है। कुछ कहो तो उल्टा दो बातें मुझे ही सुनाकर चला जाता है।
तभी वहां दुपेश का बेटा घनश्याम आता है और वो अपने पिताजी से कहता है,
पिताजी मुझे हजार रुपए दो ना, वो आज मैं फिर से जुए में हार गया। अगर मैंने उनको हजार रुपए नहीं दिए तो वो मार मार कर मेरी चटनी बना देंगे। हरामखोर, मैं बुढ़ापे में दिन रात नारियल बेचता हूँ और तू है कि अधेड़ उम्र में जुआ खेलता है। अरे ना पढ़ाई लिखाई में कभी आगे बढ़ पाया और ना ही इस छोटे मोटे रोजगार में मेरा हाथ बटा पाया।
अरे कम से कम उमेश के बेटे बबलू से कुछ सीख। पंद्रह साल की उम्र में ही वो अपने बाप के काम को कितना आगे ले गया है। देखो पिताजी, अगर आपने मुझे पैसे नहीं दिए ना तो मैं चोरी कर लूंगा। आपको क्या लगता है कि अगर आप मुझे पैसे नहीं देंगे तो मैं जुआ नहीं खेल पाऊंगा? अरे आपका ही बेटा हूं मैं, आपसे ही सीखा है मैंने सब कुछ। अरे नालायक, ये ले हजार रुपए, इसको ले जा और किसी चुल्लू भर पानी में डूब मर, सत्यानाश हो तेरा।
दुपेश अपने बेटे को वहां से भगा देता है तो वहीं दुपेश को बबलू का काम देखकर ईर्ष्या होने लगती है। अब वो ठान लेता है कि वो बबलू का काम और बाकी सब कुछ बर्बाद करके ही रहेगा। ऐसे ही एक दिन दुपेश बबलू से बोलता है,
देख बबलू, बातों को घुमा फिरा कर नहीं बोलूंगा। मैं साफ शब्दों में कह रहा हूं कि तू मेरी दुकान के सामने से अपनी दुकान उठाकर कहीं और ले जा, क्योंकि तेरे कारण मेरी अच्छी बिक्री नहीं हो रही। मगर चाचा, मैं अब यहाँ से कहाँ जा सकता हूँ? मेरे सारे ग्राहक भी बन चुके हैं और अगर मैं यहाँ से कहीं और गया तो मेरे ग्राहक खराब हो जाएंगे और ऐसे में काम ठीक नहीं चलेगा। वो तेरी सिरदर्दी है बेटा, लेकिन तू मेरी दुकान के सामने दुकान नहीं लगाएगा। बाकी तेरी जहां इच्छा हो वहां दुकान लगा। चाचा जी, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? आपको तो पता ही है, यहाँ ग्राहक बड़े मुश्किल से बनते हैं। आज अगर आपकी बिक्री नहीं हो रही है तो कल को अगर मैं यहाँ से कहीं और जाकर अपने नारियल बेचता हूँ तो वहां मुझे भी तो परेशानी होगी ना। देख, तुझे जो करना है कर, लेकिन यहाँ पर तू नारियल नहीं बेचेगा, क्योंकि तेरी वजह से मेरे सारे ग्राहक खराब हो रहे हैं।
बेचारे बबलू को चाचा के मुंह से ये सारी बातें सुनकर उसे बहुत बुरा लगता है। उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। ऐसे ही रात को बबलू की माँ उसे खाना परोस रही थी। बबलू का उदास चेहरा देखकर उसकी माँ कहती है, क्या हुआ बबलू, तू बहुत उदास नजर आ रहा है। सब ठीक है ना बेटा? अगर काम ठीक से नहीं चल रहा है तो ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा।
माँ, बात वो नहीं है, बल्कि काम तो हमारा बहुत अच्छे से चल रहा है। बस दिक्कत यह है कि आज चाचा जी ने मुझे ये कहा है कि मैं कहीं और जाकर नारियल बेचूं, क्योंकि मेरी वजह से उनकी बिक्री नहीं हो पा रही है।
ये सुनकर बबलू की माँ को भी बहुत बुरा लगता है। कोई बात नहीं बेटा, बस अपनी मेहनत और भगवान के ऊपर भरोसा करके तू कहीं और जाकर नारियल बेचना शुरू कर दे। क्या पता हमारी किस्मत में कुछ अच्छा लिखा हो। और वैसे भी अगर हम अच्छी क्वालिटी का नारियल बेचेंगे तो लोग दूर दूर से हमसे नारियल खरीदने के लिए आएंगे। इसीलिए नारियल की क्वालिटी में कोई कंजूसी नहीं। बाकी तू कहीं और जाकर नारियल बेच।
ठीक है माँ, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूंगा।
बबलू और उसकी माँ दोनों अपने रिश्तेदारी खराब नहीं करना चाहते थे, इसलिए बबलू अपने चाचा की बात मानकर वो अपनी दुकान किसी दूसरे शहर में शिफ्ट कर लेता है।
नई जगह पर काम शुरू करने में उसे थोड़ी दिक्कत परेशानी होती है, जिस वजह से उसका काम भी ठीक से नहीं चल रहा था और ना ही उसके पास बेचने के लिए पर्याप्त नारियल थे। बबलू को चिंता सताने लगी कि अब वो कैसे काम करे।
हे भगवान, यहाँ तो एक भी ग्राहक नहीं आ रहा और मेरे पास इतने नारियल भी नहीं है। क्या करूँ मैं? कैसे हमारा घर चलेगा? पिताजी होते तो आज मेरी बहुत मदद हो जाती। अब तू ही कोई रास्ता दिखा भगवान।
ऐसे ही अगली सुबह बबलू देखता है कि उसकी दुकान में बहुत सारे हरे नारियल है। ये देखकर बड़ा ही आश्चर्यचकित हो जाता है।
अरे, ये क्या? कल तक तो मेरे पास बहुत ही कम नारियल थे और अचानक से इतने सारे हरे नारियल कहाँ से आ गए? लगता है ये ज़रूर भगवान का ही कोई ना कोई चमत्कार है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया भगवान जी मेरी मदद करने के लिए। ऐसे ही आप हमेशा मेरे साथ रहना ताकि मैं अपने पापा का काम आगे तक लेकर जा पाऊँ।
जैसे जैसे बबलू नारियल बेचने के लिए निकल जाता है, एक दिन में वो सारे के सारे नारियल बिक जाते हैं। तभी बबलू मन में सोचता है और कहता है,
अरे चमत्कार कैसे हो रहा है? अचानक से इतने सारे नारियल भी आ गए हैं और तो और हर दिन के मुकाबले आज इतने सारे नारियल बिक भी गए। बस एक ही नारियल रह गया।
तभी उसी में से एक नारियल बचा हुआ होता है। वो नारियल बबलू से बोलता है,
अरे बबलू, इधर देखो, मैं यहाँ तुम्हारी मदद करने के लिए आया हूँ।
बबलू इधर उधर देखने लगता है। उसे समझ में नहीं आ रहा होता है कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। तभी उसकी नज़र नारियल पर जाती है। वो नारियल बोल रहा होता है, ये देखकर बबलू बिल्कुल घबरा जाता है और वो नारियल से बोलता है,
अरे तुम तो बोल सकते हो, तुम बोलने वाले नारियल हो क्या? अरे मैं एक जादुई हरा नारियल हूँ और यहाँ मुझे तुम्हारे पिता ने भेजा है ताकि मैं तुम्हारी मदद कर सकूँ। अच्छा, तो ये सब तुम कर रहे हो। हाँ बबलू, ये सब मैं ही कर रहा हूँ और अब से तुम्हें कभी भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मुझे तुम्हारे पिता ने भेजा है। तुम्हारे पिता और मैं बहुत ही गहरे मित्र हैं। वो यहाँ किसी कारण से नहीं आ पाए, इसीलिए उन्होंने मुझे यहाँ भेजा ताकि मैं तुम्हारी मदद कर पाऊँ। अब से हमेशा मैं तुम्हारी जादुई नारियल के रूप में मदद करूँगा। मुझे पता था कि पिताजी हमेशा मेरे साथ हैं, वो किसी ना किसी रूप में मेरी मदद करने के लिए ज़रूर आएँगे। हाँ बबलू, उनका सपना है कि तुम एक कामयाब आदमी बनो और तुम्हारे पास कभी किसी चीज़ की कोई कमी ना हो, कभी किसी के आगे तुम्हें हाथ ना फैलाना पड़े।
अब बबलू जादुई नारियल की मदद से अपने काम को और बढ़ाता है। धीरे धीरे वो एक नारियल की छोटी सी दुकान से अब नारियल का बहुत बड़ा बिज़नेस तैयार कर लेता है और अपने इस नारियल कंपनी का नाम वो अपने पिता के नाम से रखता है।
देखते ही देखते छोटे मोटे नारियल बेचने वाले लोग अब बबलू का ही नारियल खरीदकर आसपास में बेचा करते। उन्हीं में से एक बबलू के चाचा जी थे, वो भी अब बबलू से ही नारियल खरीदकर जगह जगह बेचा करते। जब बबलू के चाचा को पता चलता है कि वो जिससे नारियल खरीदकर बेच रहे हैं वो असल में उन्हीं के भाई का बेटा है, ये सुनकर उमेश के पैरों तले जमीन खिसक जाती है।
बबलू ने बहुत ही कम उम्र में वो कर दिखाया जो मैं अपनी आधी उम्र में भी नहीं कर पाया। आज मुझे अपने किए पर बहुत पछतावा हो रहा है। मुझे बबलू से माफी मांगनी होगी। जिस वक्त उसे मेरी जरूरत थी उसी वक्त मैंने उसे अकेला कर दिया और अकेले ही उसने वो मुकाम हासिल करके दिखाया है जो शायद मैं कभी जिंदगी में नहीं कर सकता।
बबलू की तरक्की देखकर बबलू के चाचा को अपने आप पर बहुत ही ज्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है और वो शहर जाते हैं। शहर जाने के बाद बबलू से हाथ जोड़कर माफी मांगते हैं और कहते हैं,
बेटा बबलू मुझे माफ कर दे, आज तेरी तरक्की देख कर ना सबसे ज्यादा खुशी मुझे मिल रही है। कहीं ना कहीं मुझे तुझसे ईर्ष्या होती थी, इसीलिए मैंने तुझे वहां से भगा दिया। लेकिन आज तेरी ये तरक्की देखकर मुझे खुद पर बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही है। कोई बात नहीं चाचा जी, जो हुआ उसे भूल जाइए, क्योंकि पुरानी बातों को याद करके हम आज के रिश्तों को खराब कर देते हैं। इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप पुरानी बातों को याद करके अपने मन में कोई भी पछतावा ना रखें। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। मैंने कितना गलत किया तुम्हारे साथ, अपनी आंखों के सामने से मैंने तुम्हें भगा दिया था, लेकिन दूर जाने के बाद भी तुमने बहुत बड़ा काम करके दिखाया है और बहुत नाम किया है मेरे भाई का। भगवान मुझे माफ करना। कहते हैं ना, लाख बुराइयां हों लेकिन अच्छाई हमेशा बुराई से ऊंची होती है।
इस तरह से दुपेश को अपनी गलती का एहसास होता है और वो बबलू से माफी मांगता है, जिसके बाद से बबलू अपने चाचा से सभी गिले शिकवे भुलाकर एक नई जिंदगी की शुरुआत करके अपने जीवन में तरक्की की राह की ओर बढ़ता है।